इसकार ने चुनाव आयोग को चिठी लिखी कि हम दिल्ली के तीनों नगर निगमों को एक साथ एक नगर निगम बनाने जा रहे हैं। इसलिए आप ये चुनाव टाल दीजिए। पांच बजे चुनाव आयोग ने चुनाव केंद्र सरकार के कहे के मताबिद चुनाव टालने का एलान कर दिया। आप सबको नमस्कार। नगर निगम के दिल्ली नगर निगम के एमसीडी के अभी चुनाव होने वाले थे। नौ तारिख को जो दिल्ली चुनाव आयोग है स्टेट इलेक्शन कमिशन है दिल्ली का। उन्होंने सुबह सुबह एक प्रेस इन्विटेशन भेजा कि आज शाम को पांच बजे। चुनाव आयोग MCD के चुनावों की तारीख का एलान करेगा। डेट से लान करेगा किस तारिख को नॉमिनिशन होगा। चार बजे उसके एक घंटा पहले केंद्र सरकार ने चुनाव आयोग को चिठी लिखी। कि हम दिल्ली के तीनों नगर निगमों को एक साथ एक नगर निगम बनाने जा रहे हैं। इसलिए आप ये चुनाव टाल दीजिए। पांच बजे चुनाव आयोग ने चुनावों केंदर सरकार के कहे के मुताबिक चुनाव टालने का एलान कर दिया। शायद भारत के इतिहास में पिछले 75 साल में आजादी के बाद से पहली बार ऐसा हुआ होगा। कि केंदर सरकार ने सीधे किसी राज्ये के चुनाव आयोग को चुनाव टालने के लिए कहा है। लोगों के अंदर बाच्ची चल रहे हैं कि दो तिन बाते चल रहे हैं। भारतिय जंता पार्टी के सरकार हैं। अगर इनको तीनों MCDs को एक साथ करना था, इकठा करना था, आठ साल में इन्होंने क्यों नहीं किया। चुनाव की तारीखे एलान करने के एक घंटा पहले इनको अचानक याद आई कि अब हमें तीनों MCDs को एकठा करना इसलिए चुनाव टाल दिये जाएं। तो लोग कह रहें कि MCD को एकठा करना एक करना तो बहाना है, मकसद चुनाव टालने का था, क्योंकि BJP को लग रहा था कि दिली में अब अगर चुनाव होंगे तो आम आदमी पार्टी के जबरदस्त लहर है, BJP उस लहर में बह जाएगी और BJP हार जाएगी, इसलिए चुन नगर निगम एक साथ करने से क्या लेना देना है, आज तीन नगर निगम है, दिली में 272 वाड हैं, कुछ हिसमें, कुछ हिसमें, कुछ हिसमें, तो तीनो नगर निगम के कांसलर अपने अलग-अलग नगर निगम में बैठते हैं, चुनाव हो जाने दीजिए, अगर तीनो बैठने लग जाएंगे दुबारा चुनाव कराने की क्या जूरत है विचुनाव रोकने की क्या जूरत है चुनाव टालने की क्या जूरत है चुनाव करवाओ नए कांसलर आएंगे और नए कांसलर जो भी आएंगे वो जब तक तीनों नगर निगम है तीनों में बैठ जाए कि दोनों चीज़ें अच्छी नहीं जो केंद्र सरकारucharने चित्ठी लिखें चुनाव टालने को कहा वह भी ठीक नहीं है और चुनाव डायोग-केंद्र सरकार के सामने जुक गया और चुनाव टाल दिये यह भी अच्छा नहीं है जंद अंत्र के लिए मेरी हाद जोड के प्रधान मंत्री जी से अपील है प्रधान मंत्री जी सरकारें आती जाती रहेंगे कल आप भी नहीं होंगे कल मैं भी नहीं होंगा हम इंपोर्टेंट नहीं है लोग इंपोर्टेंट नहीं है पार्टियां इंपोर्टेंट नहीं है देश important है अगर हम चुनाव आयोग को दबाव डालके चुनाव कैंसल कराती है इससे चुनाव आयोग कमजोर होता है और चुनाव आयोग कमजोर होता है चुनाव कैंसल होते है तो देश कमजोर होता है हम सब को मिलके देश की रक्षा करनी है किसी भी हालत में हमें institutions को कमजोर नहीं होने देना मेरी आपसे हाथ जोड के विंती है चुनाव cancel मत करें अगर चुनाव cancel होते हैं ये जनतंत्र के लिए बहुत बड़ा खत्रा है आज ये कहा जा रहा है कि हम तीनों MCD एक करना चाहते हैं इसलिए चुनाव टाल दीजिए कल को मानलो डोकसभा को चुनाव है उसके पहले अगर कहा जाएगा कि ये parliamentary system अच्छा नहीं है हम presidential system लाना चाहते हैं समविधान में बदलाव करना चाहते हैं इसलिए चुनाव टाल दीजिए तो क्या चुनाव टाल दीजिए मानलो कल को कोई state assembly का चुनाव है ये कहा जाएगा कि हम दो राज्यों को इकठा करना चाहते हैं इसलिए चुनाव टाल दीजिए तो क्या चुनाव टाल दीजिए क्या जनतंत्र के अंदर चुनाव ऐसे टाले जा सकते हैं यह बहुत बड़ा प्रश्न है, मैं प्रधानवंतर जी से यही निवेदन करना चाहूंगा, कल केजरीवाल भी नहीं रहेगा, कल मोदी जी भी नहीं रहेंगे, यह देश रहेगा, इस देश को अपने को कमजोर नहीं करना, मुझे नहीं पता कि राज जी के हमारी जो स्टेट स्टेट इलेक्शन कमिशनर हैं, उन पर ऐसा क्या प्रश्य डाला गया, उनको क्या धंकी दी गई, इंकम टैक्स की, ED की, CBI की, कोई धंकी दी गई, या वो अभी अप्रेल में रिटायर हो रहे हैं, तो उनको पोस्ट रिटायर्मेंट कोई लालज दिया गया, मुझे नहीं यह तो जनतंत्री नहीं बचेगा, हम लोगों ने अजादी किसलिए पाई थी, इस देश ने अजादी किसलिए पाई थी, जनता का राज है, जनतंत्र इस देश के अंदर, आप ऐसे चुनाव टाल देंगे तो जनतंत्री नहीं बचेगा, मुझे नहीं पता आपके उपर क् आपके साथ खड़ा होगा, पूरा देश आपका साथ देगा, पर जुकिये मत सर, किसे के सामने मत जुकिये, देश की बात है,